तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मोदी सरकार किसानों के लिए एक नई योजना की शुरुआत कर दी है। एक क्लिक के माध्यम से अट्ठाईस हज़ार रुपये जो है सभी किसानों को खेती करने के लिए मोदी सरकार जारी करने वाली है। किसानों के लिए नई योजना शुरू, ध्यान दीजिए, किसानों के लिए नई योजना शुरू 2022 के इस महीने में, और अट्ठाईस हज़ार रुपये जो है किसानों को खेती करने के लिए देख सकते हैं। आप कंप्यूटर सिस्टम पे देख सकते हैं कि इतना करोड़ रुपये जो है, इतना करोड़ किसानों के बैंक खाते में मोदी सरकार ने जारी की है। पूरी जानकारी बताएंगे। PM KisanSammanNidhi योजना के तहत सभी किसानों के खाते में आएंगे अट्ठाईस हज़ार रुपये। जी हाँ, सरकार जारी करने वाली है, कर ले तुरंत यह काम। जी हाँ, अट्ठाईस हज़ार रुपये जो है मोदी सरकार किसानों को खाते में जारी कर दिया है और लिस्ट जारी हो चुकी है और ऑनलाइन आवेदन भी शुरू हो चुका है। लिस्ट में नाम हो चुकी है जारी। अट्ठाईस हज़ार रुपये जो है किसानों को मिलने वाले हैं। आखिर किन किन किसानों को अट्ठाईस रुपये हज़ार रुपये मोदी सरकार देने वाली है? दरअसल मोदी सरकार किसानों के लिए चलाई जा रही योजना में से सबसे सफल योजना है प्रधानमंत्री KisanSammanNidhi योजना, जिसके अंतर्गत मोदी सरकार किसानों को दो हज़ार रुपये करके तो दे ही रही है हर तीन महीने पे, यानी छः हज़ार रुपये सालाना तो दे ही रही है किसानों को। लेकिन इसके अलावा किसानों के लिए एक और नई योजना की शुभारंभ कर दिया है, यानी अट्ठाईस हज़ार रुपये खेती करने के लिए किसानों के बैंक खाते में मोदी सरकार जारी करने वाली है, जिसकी लिस्ट जारी हो चुकी है। प्रधानमंत्री KisanSammanNidhi योजना गवर्नमेंट का ऑफिशियल पोर्टल पर जो है इसकी लिस्ट जारी हो चुकी है। ये पैसा किसानों को डीबीटी के माध्यम से जारी होने वाली है और इसका ऑनलाइन आवेदन भी शुरू हो चुका है। सभी किसानों को करना होगा यह काम, यानी कि प्रधानमंत्री KisanSammanNidhi योजना के तहत किसानों को मोदी सरकार देने जा रही है खुशखबरी। अट्ठाईस हज़ार रुपये जो है एक साथ किसानों को देने जा रही है। अब इसका ऑनलाइन आवेदन जो है दोस्तों डीबीटी के ऑफिशियल पोर्टल पे चल रहा है आवेदन, ठीक है। तो अगर आपको इस योजना का से अभी तक लाभ नहीं मिला है तो अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि डीबीटी के ऑफिशियल पोर्टल पे इसका ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। कल मेरा वीडियो आएगा जिसमें हम आपको बताएंगे। उम्मीद करते हैं जानकारी पसंद आई होगी। धन्यवाद।